Hello, अस्सलाम वालेकुम and welcome to a brand new podcast of GNN Studios. हमारे आज के गेस्ट किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, क्योंकि जहां उनकी प्रेडिक्शंस बहुत लोगों के सर घुमा देती हैं, सर चकरा देती हैं, वहीं पे हमारे पास भी ये उनका तीसरा एपिसोड है। और नई मज़े की बातें और प्रेडिक्शंस के लिए please welcome pioneer of new laws of palmistry Sadiq Malik साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप?
बस सर, अल्लाह का शुक्र। हमारे पिछले एपिसोड जितने धमाकेदार रहे हैं, हमने कहा एक दफ़ा फिर आपको welcome करना चाहिए ताकि थोड़े और धमाके हम लोग कर सकें आज मिल के।
सुनने वालों का मैं बहुत मशकूर और आपका उससे ज़्यादा बढ़कर।
Thank you so much sir. अच्छा सर, सबसे पहले तो आप अपने पिछले दोनों पॉडकास्ट में हमारे साथ एक बात कर चुके हुए हैं मल्टीपल टाइम्स कि 2025 बड़ा क्रिटिकल होगा पाकिस्तान के लिए, कि सोसाइटी जो है वो एकदम से चेंज होगी और गैर मजहबी नहीं होगा मुआशरा, ऐसी कोई बात आपने की थी। तो सर सबसे पहले तो मैं पूछना चाह रहा हूँ कि अब तो लगता है कि सिचुएशन बिल्कुल कोलैप्स की तरफ जा चुकी है, हुकूमत कुछ आ, काम ज़रूर कर रही है बेहतरी के लिए लोगों की और थोड़ा सा रिलीफ देने के लिए, मगर अब आप सिचुएशन को किस तरफ जाता देखते हैं?
मेरा एक बयानिया चल रहा है 2018 से कि 2025 में एक ऐसा मुआशरा तश्कील होने पा रहा है जो गैर लसानी और गैर कबायली तो होगा, लेकिन मखलूत मुआशरा होगा और गैर मजहबी नहीं होगा।
बिल्कुल।
2025 तक महंगाई का ग्राफ बढ़ता चला जाएगा, मिडिल क्लास ख़त्म हो जाएगी, नीचे थोड़ी सी लेबर क्लास और ऊपर जो है थोड़ी सी एलिट क्लास रह जाएगी और निकम्मे को तो काम करना पड़ेगा। ये घरों में जो वेले समाजी कारकुन हैं इन्हें भी काम अब्दुल्ला करना पड़ेगा।
और अच्छा सर, बात अब कर ही रहे हैं हम सियासतदानों की, तो मेरे ख़्याल से हर बंदा जो है वो इस वक्त एक ही चीज़ समझना चाहता है कि कैदी नंबर 804 की रिहाई कब होगी।
वल्लाह आलम।
हर बंदा ये पूछ रहा है, इतना सा करीब आते हैं फिर कुछ हो जाता है, फिर इतना सा करीब आते हैं फिर कुछ हो जाता है, तो इस चीज़ को आप कैसे देखते हैं?
अच्छा, जब कैदी नंबर 804 की बात करते हैं तो 206 ममालिक में 200 मुल्क में जाने वाला इंतहाई गैर मामूली शोहरत याफ्ता मकबूल तरीन कैदी नंबर 804 जब आप कहीं भी जाएं और सामने वाले को पता चल जाए कि आप पाकिस्तानी हैं तो वो भी पूछता है कि कैदी नंबर 804 कब रिहा होंगे। अब जब रिहाई की बात करते हैं तो उनकी रिहाई उनके इक़्तिदार से मुंसलिक है, लिहाजा अभी दिल्ली दूरस दिखाई देती है। वल बिस्वाब।
सॉरी, शायद मुझे समझने में गलती हुई हो, आप ये कह रहे हैं कि अब खान साहब जेल से तब निकलेंगे जब वो इक़्तिदार में आएंगे।
ये एक ट्राई एंगल है। इस ट्राई एंगल में इंतहाई गैर मामूली शोहरत याफ्ता कैदी नंबर 804 जो कहते हैं कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ता। जब हम नीचे वाले कोने पे आते हैं तो यहाँ शरीफ बरादरान हैं जो कहते हैं कि हमें आखिरी सांस तक लड़ना आता है। और जब हम ट्राई एंगल के अगली तरफ जाते हैं तो वहाँ मोहतरम आसिफ अली ज़रदारी साहब बैठे हैं, वो खेलते नहीं, चाल डालते हैं। और जब चाल डालते हैं तो सामने वाले जितने भी लोग हैं उनको चारों शाने चित कर देते हैं। तीनों शख्सियात मुकद्दर के बलबूते पर खेल रही हैं। अब जब तीनों शख्सियात के मुकद्दर का मुतकाबली जायज़ा लेते हैं तो कैदी नंबर 804 के हाथ पर जो मुकद्दर की लकीर पाई जाती है वो थोड़ी सी बिखरी हुई है, जो अभी काफ़ी अरसा पहले जब हम पीटीवी देखा करते थे तो एक स्लाइड आती थी कि इंतज़ार कीजिए, अभी पीटीआई वालों को इंतज़ार करना पड़ेगा। फिर उसके बाद रावी लिखता है सब चैन है, वल्लाह आलम बिस्सवाब।
कितना इंतज़ार?
अभी काफ़ी इंतज़ार है, इतना आसान नहीं है जितना आप समझ रहे हैं। मैंने जब उनका सिलसिला एक शुरू हुआ था ना, बढ़ गया, उस पर मैंने आपके साथ एक प्रोग्राम में करके गया हूँ। और आपके प्रोग्राम का सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ था कि उनकी सीईसी की मीटिंग में बाकायदा वो डिस्कस हुआ।
अच्छा।
और डिस्कस होने के बाद उन्होंने अपने सोशल मीडिया से ये कहा कि ये प्रोग्राम बढ़ गया का सिलसिला ख़त्म किया जाए, इसलिए कि हम वाकई बार, बेंच और फिर उसके बाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स और बराह रास्त पब्लिक से जो राब्ता कर रहा है उसके बजाय वड़ गया में दाखिल हो गए हैं। तो सिचुएशन ये है कि अब्दुल्ला जो बोलते हैं वो सुना भी जाता है और ये बहुत बड़े नसीब की बात है। वल्लाह आलम बिस्सवाब।
सर I am, मगर for the record I am pretty sure कि लोग मुझे नहीं सुन रहे थे, आपको सुन रहे थे।
एक ही बात है ना जी, जब मैं आपके सामने बैठता हूँ तो लोग मुझे सुनते हैं ना जी। <laughs>
अच्छा सर, अभी आपने बात की कि खान साहब के हाथ पर जो मुकद्दर की लकीर है वो थोड़ी बिखरी हुई सी है। आ, आपने आपको कितना अरसा हो गया खान साहब का हाथ देखे हो?
अच्छा, 1996 में मैंने खान साहब का हाथ देखा था। फिर उसके बाद उन्हीं के बारे में जब मेरी पेशगोई गलत साबित हुई बहैसियत किंग मेकर की, तो मैं टीवी को खुदा हाफिज़ कर गया था।
हम्म।
टेलीविज़न को खुदा हाफिज़ करने के बाद पूरी कौम से माफ़ी मांगी थी और कहा था कि जब तक मैं इसकी इल्मी तौजीह पेश नहीं करता मैं तब तक कोई पेशगोई नहीं करूँगा। और फिर उसके बाद new laws of palmistry by Sadiq Malik palmist लेकर आया और उसकी इल्मी तौजीह पेश की। और फिर उसके बाद अब जिस नतीजे पर पहुंचा वो बत्तीस राजा योग, एक सौ एक गैर मामूली अलामात और खान साहब के हाथ पर जो राजा योग पाए जाते हैं वो उससे पहले नहीं पढ़े जाते थे, ये बाय बर्थ होते हैं, इनमें कोई तब्दीली नहीं आती। तो ये छोटी मोटी जो बिखरी मुकद्दर की लकीर है वो तब भी बिखरी थी, अब भी बिखरी है, और उम्र के जिस हिस्से में मुस्ताहकम थी वो तब भी मुस्ताहकम थी, अब थोड़ी सी गैर मुस्ताहकम है और आगे चलकर जब मुस्ताहकम होगी तो मुस्ताहकम होने की अलामत पाई जाती हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, कैदी नंबर आठ सौ चार कभी मैच छोड़कर नहीं भागता। ये मैं भी कहता हूँ क्योंकि उनके हाथ पर सारे के सारे उभार नुमाया और फिर उसके बाद मोट ऑफ जुपिटर पर राजा योग की भी अलामत पाई जाती है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब।
अच्छा सर, खान साहब की बात हम कर ही रहे हैं और हम इतनी डिटेल में जा रहे हैं, तो सबसे रिसेंट जो एक ट्रबल देखा जाए खान साहब के लिए आया वो था इद्दत केस में उनकी जो पिटिशन रिजेक्ट हो गई, इसको आप कैसे देखते हैं? सॉरी, एक चीज़ मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा, गिवन द फैक्ट कि आप बुशरा बीबी और खावर मानिका से रिलेटेड भी कुछ चीज़ें हमारे पिछले एक शो में कह चुके हैं।
<laughs> अच्छा, इस तरह से है कि खावर मानिका से भी बुशरा बीबी की शादी से पहले मुलाकात हुई, बुशरा बीबी से भी शादी से पहले मुलाकात हुई। इस दफ़ा जब पाकिस्तान के तमाम पेशीन गो हजरात के ये वादा माफ़ गवाह बन जाएंगी, इनको डाइवोर्स होगी, रीझ ला ली, तो चूँकि फिर उसके बाद मेरे पास खान साहब के और उनके हैंड प्रिंट थे, तो मैंने कहा कि अब कि वो वफा करेंगी और वो वफा कर रही हैं। Number one. Number two, Khawar Maneka basically छोटे हाथ बुनियादी तौर पर संग दिल और बेवफा लोगों के होते हैं, तो उनके हाथ जो हैं उनकी जिस्मानी साख्त से थोड़े से मामूली से छोटे हैं, जिसकी बुनियाद पर उन्हें कहा जाएगा कि खावर मानिका थोड़े से संग दिल और बेवफा हैं। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अब यहाँ बहुत ज़बरदस्त तरीके से नीचे कमेंट्स आएंगे कि बेवफाई तो बुशरा बीबी ने की है, लेकिन रास्ता खावर मानिका ने दिया है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। और इसकी मैं थोड़ी सी आपको हिस्ट्री नहीं बल्कि एक टिप देता चलूँ कि तीन साल सात माह इक़्तिदार में रहने के बाद जब मुझे भी पता था कि इक़्तिदार से निकल रहे हैं तो मेरी बाकायदा खावर मानिका से मुलाकात हक फरीद फार्म हाउस में हुई। एक बड़ी लंबी नशस्त में करके आया उनके साथ। तो इसका मतलब है कि बहुत सारी चीज़ों के बारे में आप ये समझ लीजिएगा कि वो जानते थे। इससे ज़्यादा मैं आगे बात नहीं करना चाहूँगा, वो पर्सनल हो जाएगी और लोगों की पर्सनल बातें नहीं करता। क्यों? हर बात राज नहीं होती, हर बात में एक आध बात राज की होती है, राज रख लिया जाता है और बात कर दी जाती है। और मुझे पता है कि पूरी बात करने से कोई राज उगलवा नहीं सकता, और जो पूरी बात को राज समझ कर रखने की कोशिश करते हैं लोग, जब उनके साथ बात करते हैं तो राज भी उगलवा लेते हैं। तो ये बात थोड़ी सी दरमियान में राज की है और वो राज रहे तो अच्छा है, और ये मेरी प्रोफेशनल अखलाकियात का भी हिस्सा है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब।
अच्छा सर, खान साहब की हम बात कर रहे हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा हो सकता है हम इस वक्त जो करंट हुकूमत है उसकी बात ना करें, क्योंकि ऑब्वियसली जो क्लैश चल रहा है लोगों में नज़र आती है, आपको इंटॉलरेंस नज़र आती है, सब कुछ नज़र आता है। इस सब के चलते हुए आप करंट हुकूमत को किस तरफ जाता देख रहे हैं?
पहले प्रोग्राम में जब मैं आपके साथ शो कर रहा था तो आपसे गुजारिश पेश की थी कि ये सारे लोग इक़्तिदार में आ रहे हैं मासवा कैदी नंबर आठ सौ चार के।
बिल्कुल।
आपके लिए बड़ी हैरान कुन बात थी कि सारे लोग इक़्तिदार में किस तरह से आ सकते हैं।
बिल्कुल।
दूसरे प्रोग्राम ने आपने एडमिट किया कि यार ये तो सारे लोग इक़्तिदार में आ गए। अब जो मैं आपके साथ तीसरा शो कर रहा हूँ, इसमें बड़ी स्ट्रेट अवे बात है कि ये लोग इक़्तिदार में थे, हैं और रहेंगे, और कैदी नंबर आठ सौ चार को अभी इंतज़ार करना पड़ेगा। वल्लाहु आलम बिस्सवाब।
बट सर अगर हुकूमत की ही सिर्फ बात की जाए, हम कैदी नंबर आठ सौ चार को साइड,
एक ही बात है ना, देखे ना,
तो आप कहना चाह रहे हैं कि जो मर्जी हो जाए हुकूमत कहीं नहीं जा रही, हुकूमत सस्टेन करेगी सारी चीज़।
देखे एक बात मैं तरीक़ेकार समझा देता हूँ, चंद एक बातें ज़रा बड़े तरीक़ेकार से कहना पड़ती है। सरफराज बुगटी बहुत अच्छे दोस्त हैं मेरे। जब अबूरी हुकूमत बन रही थी, तीन बार पहले नहीं तीन दिन पहले भी उनके साथ बैठे गपशप मेरी हो रही थी, साथ अनवारुल हक काकड़ भी बैठे हुए थे। मैंने उनसे कहा कि आप यके बाद दीगरे इक़्तिदार में आते रहेंगे और मेरे उनके इक़्तिदार में आने से पहले के सारे वीलाग उठा के देख लीजिएगा। जनाब सरफराज बुगटी साहब के बारे में बारहा मरतबा कहा कि यके बाद दीगरे इक़्तिदार में आते रहेंगे। अब शाहज़ैन बुगटी और गौराम बुगटी जो उनके बिल्कुल अपोजिट हैं, उनसे जब मुलाकात हुई तो वो थे साथ असद अकरम दुरानी के बेटे डिप्टी स्पीकर जो थे वो थे, और नूर आलम ख़ान। ये चारों हम बैठे चाय पी रहे थे, गपशप लगा रहे थे। तो अब बजाय इसके कि मैं शाहजैन को और गोहराम को कहता कि आप इलेक्शन हार जाएंगे, मैं उन्हें बार बार कह रहा था कि सरफराज बुगटी इलेक्शन भी जीत रहे हैं और इक़्तिदार में भी आ रहे हैं।
लेकिन जीत जाएगा।
तो बात एक ही है, जब कैदी नंबर 804 का कह रहे हैं तो उसके अपोजिट चले जाए तो ये हुकूमत क्या कर रही है, कॉमन सेंस है कि क्या कर रही है और क्या करेगी। वल्लाह साहब।
ठीक हो गया सर, बिल्कुल मैं आपका जवाब समझ गया हूँ। अच्छा सर, मुस्तकबिल में खान साहब की हम बात नहीं करते, आप किन सियासतदानों का तारा चमकते हुए देखते हैं? एक सॉरी सॉरी एक थोड़ी सी मैं एडिशन इसमें ये करना चाहूँगा, स्पेशली मरियम नवाज़, क्योंकि एकदम से वो पंजाब की चीफ मिनिस्टर हैं, उनकी सडन एंट्री थी पॉलिटिक्स में, सडन उनका राइज़ है और इस वक्त काफ़ी मिक्स्ड रिएक्शंस आ रहे हैं लोगों के उनकी वज़ीर आला शिप पे, इसको आप सबको कैसे देखते हैं?
2025 के बाद। अच्छा, इस तरह से है कि मेरे अब्दुल्ला कितने भोले बादशाह हैं, जितनी सीएम बनने के लिए मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ ने तगोदो की है, इतनी तो शायद उस ज़माने में मियाँ साहब ने भी नहीं की थी। पहली बात। दूसरी बात, मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा के हाथ पर दिल दिमाग की एक लकीर है और यकसानियत के साथ काम करती हैं, और जो काम करती हैं फिर उस पर पूरी तनदही के साथ करती ही चली जाती है, रुकती नहीं है। आगे चलिए, ज़बरदस्त किस्म की क्राउड पुलर हैं, इसके बारे में मैं हर प्रोग्राम के उनके बता चुका। अब उनके ख़ानदानी मामलात के सिलसिले में उतने ही सवाल पूछिएगा जितने मैं जवाब दे सकता हूँ। वल्लाह साहब।
नहीं सर, मैं मैं उस साइड पे जा ही नहीं रहा, मैं जा ही नहीं रहा उस साइड पे, मैंने तो बस जो आपसे पूछना था वो आपने जवाब दे दिया है। अच्छा सर, क्योंकि आपने कहा है कि मैं बहुत भोला हूँ और मैं इस बात से बिल्कुल अग्री करता हूँ, मैं आपसे एक छोटा सा सवाल इससे रिलेटेड पूछना चाहता हूँ। हमारे जो पिछले शो की रिकॉर्डिंग हो रही थी तो उसमें आपने ऑफ the record एक बात की थी कि आ, कुछ लोग थे वो इस वक्त नेशनल मेन स्ट्रीम का हिस्सा हैं, आपने उनका हाथ देखा है, पर अब उन्होंने आपको कहा है कि किसी शो में बैठ के बात मत कीजिएगा कि आपने हमारा हाथ देखा है या आप हमारे इसमें, तो क्या अभी तक आपके पास वो इजाज़त आई है कि आप उस बारे में बात कर सकें?
अच्छा, इस तरह से है कि सुपर सेंसिटिव पर्सनैलिटी जिनका ताल्लुक़ है किसी भी उन शोबों से है जिनको बयान करने से किसी भी किस्म का रिएक्शन आ सकता है। रिएक्शन आने से मुराद मेरी ये है कि उनकी शख्सियत को उन्हीं तक महदूद रखा जाए, जब तक वो सर्विसेज में होते हैं उनके बारे में बात नहीं की जाती। जब वो सर्विसेज से बाहर आते हैं तो बहसीयत प्रोफेशनल मेरा राइट है कि उनके मैं हैंड प्रिंट अपनी किताब में लगाता हूँ ताकि उनके हैंड प्रिंट मेरे निसाब का हिस्सा बन सके दस्तशनासी का, और आने वाले बच्चे जो हैं दस्तशनासी पढ़ना चाहते हैं उनको समझ आए कि ये लोग इतने बड़े बड़े ओहदों पर किस तरह से पहुँचे। वल्लाह आलम।
चलो सर, बड़े उहदों की बात कर ही रहे हैं तो आप चीफ जस्टिस काजी फैज़ अहमद साहब को कहाँ जाते हुए देखते हैं आप?
काजी फ़ैज़ अहमद ईसा जैसे थे वैसे हैं और ऐसे ही रहेंगे, और कोई बात ऐसी नहीं करना चाहता।
वैसे ही रहेंगे,
फैसल वाडा को तो वो <laughs> कह देते हैं कि मशरूत गैर मशरूत माफ़ी काबिल कबूल है, मुझे तो माफ़ी भी नहीं मिलेगी, इसलिए बस इतना ही काफ़ी है।
कल सीधा कर लिया उन्होंने।
<laughs>
अच्छा सर, मरियम नवाज़ की अभी हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे, आपने कहा कि बहुत तगोदो उन्होंने की, पर ऑब्वियसली नेशनल उस पर लेवल पे तो अचानक से ही वो जब आ, मियाँ साहब को, मियाँ साहब लास्ट टाइम प्राइम मिनिस्टर बने थे, तब वो अचानक से ही एकदम मेन स्ट्रीम में स्टेज पर आई थी और उन्होंने सब कुछ किया था, आगे फिर उनका वज़ीर आला बनने तक का सफ़र। क्या आप उनको वज़ीर आज़म बनता देखते हैं?
बात फिर वही आ गई जो प्राइम मिनिस्टर बैठे हैं जनाब मोहतरम मियाँ शहबाज शरीफ साहब, उनके हाथ पर चार गैर मामूली अलामत पाई जाती हैं, जो आपके मैं पहले भी शायद किसी शो में कह गया हूँगा कि sign of Mercury, sign of Apollo, sign of Saturn और साइन ऑफ जुपिटर। जिनके हाथ पर ये चार साइन पाए जाएं, ये यके बाद दीगर इक़्तिदार में आते हैं, लेकिन रहते थोड़ा सा मुश्किल में है। अगर आपका कहने का मकसद ये है कि मियाँ साहब ज़रा मुश्किल में है तो उनकी जगह मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ ले लेंगी, तो मैं चूँकि उनके ख़ानदानी मामलात हैं उसमें कोई मुतनाज़ा बात नहीं करूँगा, लेकिन फ्यूचर के हवाले से मैंने बता दिया कि उनके हाथ पर चार गैर मामूली अलामत पाई जाती हैं और ये चार गैर मामूली अलामत जो होती हैं इस बात को भी ज़ाहिर करती हैं कि ऐसे लोग बुनियादी तौर पर गिव एंड टेक के बड़े मास्टर्स होते हैं।
नहीं नहीं, मैं मैं फ्यूचर की बात कर रहा था। नहीं नहीं, मैं फ्यूचर की बात कर रहा था। ठीक हो गया। नहीं मतलब obviously
आम आदमी की समझ से बाहर है कि कहाँ गिव कर जाए कहाँ टेक कर जाए।
and I think there is a reason sir कि इस वक्त दूसरी दफ़ा तो वो वज़ीर आज़म बन ही चुके हैं।
जा
अच्छा सर, बड़े भाई की भी फिर उनके बात हम कर ही लेते हैं। आपने कभी मियाँ साहब, बड़े मियाँ साहब का देखा है हाथ?
आपसे कहा था और मेरे यूट्यूब चैनल पर पड़ा हुआ है, जब सब लोग कहते थे और मुझे कभी कभी वो सुई नहीं मारते, सुई मारते थे कि तुम कहते हो बड़े मियाँ साहब आएंगे, फूलों की पत्तियां निछावर की जाएंगी, बड़े बड़े जलसों से खिताब करेंगे और वापस चले जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, ये वाली हमारी सारी कन्वर्सेशन याद है।
कल भी मेरा मौक़िफ़ यही था, आज भी वही है, और आने वाले कल में फिर थोड़ा अरसा ठहर के मैं कुछ और बात करूंगा। वल्लाह आलम साहब
ओके, अभी फ़िलहाल आप उनको सेम पोजीशन।
अभी सेम पोजीशन।
अच्छा सर, हम सियासी प्रेडिक्शंस की बात कर ही रहे हैं तो एक आपको पता ही होगा, नजूमी हैं जो सियासतदान भी हैं, शेख रशीद साहब।
शेख रशीद साहब सियासी पेशीन गो। शेख साहब, कभी ज़िंदगी में किसी से वफा की है आपने? अच्छी तरह याद है ना आपको कि बाकायदगी से आपके मेरे दरमियान एक मुआहदा तय पाया कि आप इस सन से जब आपसे कोई सियासी पेशगोई पूछी जाएगी तो आप कहेंगे कि Sadiq Malik से पूछो। दो प्रोग्रामों में उन्होंने कहा, फिर उनके अंदर का जो एक पेशीन गो था बाहर आ गया, और फिर उसके बाद मैंने शेख साहब से बात भी करना छोड़ दी जो आज तक नहीं की।
नाराज़ हैं आप यानी कि शेख साहब?
नाराज़ नहीं हो, बेवफा आदमी है, क्यों करे, मेरा मतलब है ऐसी बात कर रहे हैं। <laughs>
मगर आप उनकी पेशन गोइयों को देखते कैसे हैं?
हाँ, हाल देख लें उनका क्या है, उनकी पेशगोई एक भी कोई दुरुस्त हो रही है। <laughs>
चलें, बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा सर, शेख रशीद साहब की बात की तो मेरे ख्याल से कुछ उन लोगों की भी बात कर लेते हैं जो खान साहब को मुश्किल वक्त में छोड़ के चले गए। उनको आप कैसे देखते हैं कि खान साहब की जो आपने सिचुएशन थोड़ी देर पहले बताई, क्या उसके अंदर उन लोगों का कोई रोल होगा?
अच्छा, इस तरह से है कि खान साहब बुनियादी तौर पर चूँकि पॉलिटिशियन नहीं है, जो फास्ट बॉलर होता है ना, वो जब यूँ करके गेंद करवाता है ना, तो गेंद करवाने के बाद करता है, ये उसकी आदत का हिस्सा होता है। वो सियासत में भी इसी तरह कर रहे हैं। लोग समझते हैं कि ये कोई गाली दे रहा है, वो गाली नहीं दे रहे, वो बैट्समैन को चिड़चिड़ा करते हैं कि वो जानबूझ के हिट करे। लेकिन जिन सियासतदानों से उनका पाला पड़ा है वो क्रिकेट में तो चल सकता है, सियासत में नहीं।
वो नाश्ते में बैट्समैन को खा लेते हैं।
<laughs>
अरे सर, मेरे ख्याल से पॉलिटिक्स तो हम लोगों ने काफ़ी डिस्कस कर ली है और लोगों ने भी इंजॉय I am sure किया होगा as much as I enjoyed it. एक सवाल मैं ज़रा ना थोड़ा सा मैं रिसर्च कर रहा था जब ये क्वेश्चन के लिए, तो मैंने देखा कि आपका जो रिलेशन है इकरारुल हसन के साथ वो बड़ा इंटरेस्टिंग सा मुझे लगा, क्योंकि आपने एक दफ़ा जिक्र किया था कि बड़े अच्छे दोस्त हैं आपके वो, पर कुछ शोज़ में आपने कुछ बातें की उनके मुतल्लिक, ये इसके बारे में थोड़ा सा अगर आप बता सकें।
अच्छा, मैंने इकरारुल हसन के बारे में किसी शो से मुतल्लिक कोई बात नहीं की। मेरा उनसे तकरीबन कोई पच्चीस साल से वास्ता है, और जब मैं कराची होता हूँ तो हमारे एक मुश्तरका दोस्त है शकील भाई, उनके फ़्लैट पे मैं ठहरता हूँ, उन्हीं के फ़्लैट पे रात को ये भी आते हैं, बादामी साहब भी वहीं खाना खाते हैं, और ये हमारा कुछ पिछले पच्चीस साल से सिलसिला कंटिन्यू चल रहा है। उन्होंने एक शो में, जिस शो में मुझे बाकायदगी से माफ़ी मांगना पड़ी थी, तो उनके साथ मैंने शो किया था, लेकिन मैंने इसके अलावा मुझे नहीं याद आ रहा कि कोई कंट्रोवर्शियल बात की हो। वो तो बज़ात ख़ुद ही आ, फिर किसी टाइम इकरार के बारे में बात कर लेंगे।
आपका हमारे साथ ये तीसरा एपिसोड है, तीसरा पॉडकास्ट है, और बहुत सी आपकी प्रेडिक्शंस थी जो सच हुई। हिट्स एंड मिसेस ऑब्वियसली थोड़ी बहुत होती हैं। आप इस चीज़ को कैसे देखते हैं कि जब कोई प्रेडिक्शन होती है और सोशल मीडिया पे एक्सप्लोड कर जाती है क्योंकि वो आ, सही साबित होती है, और कई दफ़ा होता है कि जब वो सही साबित नहीं होती है तो कैसे क्या कैसे आप इस चीज़ से डील करते हैं, इसको देखते हैं?
ये बड़ा मल्टी मिलियन क्वेश्चन किया है अब्दुल्ला ने। अब्दुल्ला इस तरह से है कि मैं पाकिस्तान का बफज़ल ही ताला, अल्लाह पाक मुझे तकब्बुर से दूर रखे, इंतहाई आजिज़ी और इनकिसारी के साथ बात कर रहा हूँ। मेरी पहली पेशगोई गलत हुई थी ना बीस साल के बाद, तो मैं खुदा हाफिज़ करके निकल गया था और पाँच साल के बाद new laws of palmistry by Sadiq Malik palmist लेके आया और उसकी इल्मी तौजीह पेश की। दूसरी मेरे साथ मिस्टेक हुई, बाकायदा मैंने उसे ओन किया है। मैं रोज़ाना की बुनियाद पर ख़बरें नहीं पढ़ता। ये सवाल सिर्फ उस बंदे से किया जा सकता है या उस पेशगोई करने वाले से किया जा सकता है जो रोज़ाना की बुनियाद पर ख़बरें पढ़ता है, सुबह पढ़ता है, शाम को गलत होती हैं और वो फिर कहता है कि मेरी टोटल बत्ती पेशगोइयाँ अभी तक दुरुस्त हो चुकी है। मेरी तो पेशगोई के बारे में एक बड़ा स्ट्रेट अवे जो है स्लोगन है कि पेशगोई पेशगोई होती है, इसमें अगर मगर चूँकि चुनाचे कुछ नहीं होता, या तो ये होती है या नहीं होती, इसमें गुंजाइश नहीं होती फ़ीसद की। फ़ीसद की जब गुंजाइश होगी तो ये पेशगोई के अमल से ही निकल जाएगी। वल्लाह आलम साहब।
बिल्कुल ठीक हो गया सर। चलो sir, thank you so much for your time. एक दफ़ा फिर से आपको होस्ट करके बड़ा अच्छा लगा और बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हुई। अब ये तो जब एक दफ़ा हम लोग भी दोबारा देखेंगे उस वक्त फिर रियलाइज़ होगा कि बीच बीच में आपने क्या क्या बातें की है, क्योंकि कई दफ़ा यहाँ पे बैठ के भी मैं नहीं समझता और फिर उसके बाद जब किसी और एंगल से एडिट में देख रहे होते हैं ना तब अंदाज़ा होता है कि अच्छा ये बात हुई थी। चले sir, thank you so much और इंशाल्लाह दोबारा फिर मुलाकात होगी।
अब्दुल्ला, आपसे मैं जब शो करता हूँ अच्छा लगता है। आपका भी बहुत शुक्रिया, कई सालों से आप मुझे बर्दाश्त कर रहे हैं। अल्लाह हाफिज़।
जी व्यूअर्स, उम्मीद है आपको आज का हमारा ये पॉडकास्ट पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस पर अपना फीडबैक दें और हमें ज़रूर बताएं कि आप नेक्स्ट गेस्ट किसको देखना चाहते हैं। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।